नमस्कार, मैं शिवम प्रेरणा, आप देख रहे हैं ek news 24। बाहुबली विधायक anand mohan के मामले में एक नया अपडेट सामने आया है। जी हां, बता दें कि इस मामले में आज ही सुनवाई होनी थी, लेकिन इस सुनवाई को अगले 11 अगस्त तक के लिए टाला गया है। यानी कि अब जो है anand mohan मामले की सुनवाई जो है 11 अगस्त को होने वाली है। इसका जो मुख्य कारण था ये बताया गया कि कोर्ट में व्यस्तता की वजह से लिस्टिंग नहीं हो पाई, जिसको लेकर anand mohan का जो मामला है 11 अगस्त तक के लिए टाल दिया गया है। लेकिन उससे भी पहले ये जानने की जरूरत है कि आखिर किस मामले में आज anand mohan की सुनवाई होने वाली थी और नहीं हो पाई, और आखिरकार क्यों इस मामले को 11 अगस्त तक के लिए टाला गया है। तो चलिए एक बार देखते हैं खबर को विस्तार से कि क्या है पूरा मामला। पूर्व सांसद anand mohan की रिहाई मामले में अब 11 अगस्त को Supreme Court में सुनवाई होगी। बता दें कि आज इस मामले में सुनवाई नहीं हो पाई। anand mohan के वकील एपी सिंह के अनुसार कोर्ट की व्यस्तता की वजह से केस की लिस्टिंग नहीं हुई, इस कारण से अब नई तारीख मिली है। जस्टिस जेएस पारदीवाला और साथ ही जस्टिस सूर्यकांत की बेंच में ये सुनवाई होनी थी। सुनवाई के दौरान तय होना था कि anand mohan की रिहाई बरकरार रहेगी या रद्द होगी। इससे पहले मई में Supreme Court ने बिहार सरकार और anand mohan से अपना अपना पक्ष रखने के लिए कह दिया था। कोर्ट ने बिहार सरकार से anand mohan की रिहाई के मूल रिकॉर्ड भी पेश करने को कहे थे, जिसके आधार पर पूर्व सांसद को छोड़ा गया है। बिहार सरकार ने Supreme Court में हलफनामा दायर कर anand mohan की रिहाई को सही ठहराया है। पिछले सप्ताह anand mohan की तरफ से जवाब भी दाखिल किया गया, जिसमें उन्होंने अपनी रिहाई को जायज भी बताया था। बिहार सरकार ने Supreme Court में हलफनामा दाखिल कर कहा है कि पूर्व सांसद ने जेल में रहते हुए 3 किताबें लिखी है। जेल में उन्हें जो काम दिया गया वो पूरा किया है। राज्य सरकार ने राजीव गांधी के हत्यारों की रिहाई का भी जिक्र किया। anand mohan ने Supreme Court में अपनी रिहाई को सही ठहराया है। उन्नीस सौ चौरानवे में जी कृष्णैया हत्या मामले के दोषी anand mohan ने Supreme Court में इस बारे में हलफनामा भी दायर किया था। उन्होंने कहा था कि जेल से उसकी रिहाई का फैसला वैधानिक प्रक्रिया का पालन करते हुए किया गया है। 8 मई को रिहाई के मामले में Supreme Court ने बिहार सरकार को लास्ट चांस दिया था। Supreme Court ने बिहार सरकार से anand mohan की रिहाई के मूल रिकॉर्ड को पेश करने को कहा था, जिसके आधार पर पूर्व सांसद को छोड़ा गया है। सरकार ने Supreme Court के नोटिस का जवाब देने के लिए भी वक्त मांगा था। दरअसल गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की पत्नी उमा कृष्णैया ने anand mohan की रिहाई के खिलाफ Supreme Court में याचिका दायर की है। इस याचिका पर 8 मई को जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जेके माहेश्वरी ने पहली सुनवाई की थी। उस दिन कोर्ट ने बिहार सरकार और anand mohan दोनों को नोटिस जारी किया था। साथ ही 2 हफ्तों में इस मामले की सुनवाई करने की बात भी कही थी। बिहार सरकार ने 10 अप्रैल को जेल मैनुअल में बदलाव करने के सवाल पर अपने तर्क दिए हैं और anand mohan के वकील एपी सिंह ने बताया कि इस तरह के नियम राज्य में भी है, वहां पर उम्र कैद सजा पाए दोषी को छोड़ने के प्रावधान है। आम आदमी या लोक सेवक की हत्या की सजा एक जैसी ही है। आम आदमी की हत्या के दोषी की सजा पूरी होने के बाद रिहाई हो सकती है, तो लोक सेवक की हत्या के दोषी की सजा पूरी होने के बाद रिहाई क्यों नहीं हो सकती? बता दें कि anand mohan पर गोपालगंज के डीएम रहे जी कृष्णैया के हत्या में शामिल होने के आरोप है और इस मामले में उम्र कैद की सजा के तौर पर उन्होंने 16 साल जेल में बिताए हैं। बिहार सरकार ने 10 अप्रैल को कारा नियमों में बदलाव किया, जिसके बाद उनकी रिहाई का रास्ता साफ हो गया। 27 अप्रैल को उनकी रिहाई भी हो गई। anand mohan को हाई कोर्ट ने उम्र कैद की सजा सुनाई थी। इसके तहत उन्हें 14 साल की सजा हुई थी। anand mohan ने सजा पूरी कर ली थी, लेकिन मैनुअल के मुताबिक सरकारी कर्मचारी की हत्या के मामले में दोषी को मरने तक जेल में ही रहना पड़ता है। नीतीश सरकार ने anand mohan को जेल से बाहर निकालने के लिए 10 अप्रैल को जेल मैनुअल में बदलाव किया और anand mohan समेत 27 दोषियों की रिहाई के आदेश जारी किए गए। anand mohan पर 3 और केस चल रहे हैं, जिसमें उन्हें पहले ही बेल मिल चुकी है। तो जैसा कि आपने सुना कि anand mohan के मामले में जो जी कृष्णैया है, उनकी पत्नी ने Supreme Court में हलफनामा दायर किया, जहां पर उन्होंने उनके रिहाई के ठोस कारण को जानने की बात कही है, जिसके बाद इस मामले में आज ही Supreme Court में सुनवाई होनी थी, लेकिन इस सुनवाई को अगले 11 अगस्त तक के लिए टाल दिया गया है। कारण ये दिया गया है कि कोर्ट में बिजी शेड्यूल होने की वजह से लिस्टिंग नहीं हो पाई केस की, जिस वजह से इस केस की सुनवाई 11 अगस्त को होनी है। जैसा कि आपको पता ही है कि नीतीश कुमार ने जब anand mohan को रिहा किया था, उससे पहले कानूनी संशोधन भी किए गए थे, इसमें अमेंडमेंट भी किया गया था, जिसके बाद यह फैसला लेते हुए कि अगर कोई लोक सेवक की हत्या करता है तो उस हत्या को उसी नजरिए से देखा जाएगा जिस प्रकार से आम आदमी की कोई हत्या करता हो, और इसी मामले का आधार बनाकर वहां पर anand mohan की रिहाई कराई गई थी, जिसके बाद से अब ये मामला जो है Supreme Court में है और इसी मामले में आज सुनवाई होना था, जो कि अब 11 अगस्त को हो जाएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही, और भी ऐसे ही तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारा चैनल ek news24। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।